जै माता की ओम नमाशिवाय हर हर महादे नमशकार आभार मैं पड़ित निती शास्त्री आप सभी दर्शकों का आज के एपिसोड प्रहारदिक स्वालख करता हूँ उमीद है आप सभी स्वास्थ होंगे और माता रानी की कृपा आप सभी के उपर बनी रहे कमेंट में सभी माता रानी के नाम का जैकारा दगा देंगे बोलिये साचे दर्वारे की जै मेरे प्यारे मंधू जनों दुकानदारी से जुड़े हुए उपाई तो अक्सर मैं आपको बताता ही रहता हूँ मैं आपके लिए नए नए उपाई लेकर आता रहता हूँ जिन से आपकी दुकान अच्छी चलने लग जाए लेकिन आज मैं आपको बताने वाला हूँ दो ऐसी चीजे जो ऐसी गलतियां आपने अपनी दुकान में नहीं करनी है अगर आप अपनी दुकान में ये गलतियां करते हैं तो अपनी इन आदटों को आप सुधार लीजिए क्योंकि आपकी दुकान पर ग्राहत कदम भी नहीं रखेगा अगर आप अपनी दुकान में ये दो गलतियां कर रहे हो इनी गलतियों को बाद में आप उपाई के रूप में भी ले सकते हैं कि मैंने ये गलतियां नहीं करनी है और इनका जो उपाई है वो मैं करूँगा मैं आपको विश्वास दिला देता हूँ कि अगर आप आज करी एपिसोड पूरा दे गए तो आपकी दुकान में कभी ग्राहतों की कमी नहीं रहेगी क्योंकि उपाई तो हम करते हैं वो तो हमारे लिए काम आते ही आते हैं साथ में हमें कुछ ऐसी बाते भी ध्यान में रखनी चाहिए जो हमारी दुकान पर गलतियां ना हो हमेशा हमारी दुकान पर ग्राहत आते रहें तो आज का जो ये एपिसोड होने वाला है ये एपिसोड सभी एपिसोड से अलग होने वाला है बहुत जादा खास होने वाला है क्योंकि जैसे जानकारी मैं आज आपके लिए लेकर के आया हूँ ऐसी जानकारी हर कहीं हर रोज नहीं मिलती तो जितने भी हमारे इस टाइम हमारे भक्त हमें देख रही हैं अगर आप पहली बार पंडित नीतिम शास्त्री चैनल पर आए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का निशान जरूर दबाले जिससे आपको आने वाले हर एपिसोड की जो एपिसोड की शुरुआत करते हैं जै माता तेरी सदा ही जै तो मेरे प्यारे बंधु जनो हमारे पास बहुत सारे हमारे फोलोवर्स हमारे सब्सक्राइबर्स जिनके कमेंट आते हैं कि शास्त्री जी बहुत उपाई कर दिये लेकिन फिर भी ग्रहक का पैर दुकार में नही पड़ता हो सकता है कि आपने बहुत उपाई प्राई करके देख लिए हो लेकिन किसी भी उपाई का कोई रिजल्ट आपको नहीं मिल रहा है तो अब जो दो चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ इन दोनों चीज़ों को अपनी दुकार में आपने देखना है कि कहीं ये दो गलतियां आपकी दुकार में तो नहीं हो रही है अगर हो रही है तो इस वीडियो को देखने के तुरंत बाद ही उन दोनों गलतियों को सुधारने पर आप काम करना शुरू कर दीजिए ताकि आपकी दुकार में एकदम से ग्रहक आना शुरू हो जाए तो मेरे प्यारे बंदू जरो चलिए अब मैं एक एक करके वो दोनों चीजे आपको बताता हूँ जो आपकी दुकार में हमेशा ग्रहक आने से रोगती है यह दो चीजे में मैं आपको बताऊं लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट और है कि अगर जानकारी आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगेगी तो एपिसोड को बीना शेर किये आपने नहीं जाना है क्योंकि मेहत्व पूर्ण जानकारी सभी के लिए जरूरी होती है तो चलिए अब मैं सबसे पहली जो गलती है वो आपको बताता हूँ जिसकी वज़से दुकान में ग्रहक नहीं आते दुकान में बैठने पर जो आपका मुख है वो कभी भी पश्ची की तरफ नहीं होना चाहिए चाहे आप अपनी गद्दी पर बैठी है या आपने कोई कुर्सी रखी हुई है या आपका कोई काउंतर है जिस टाइम आप अपनी जो गद्दी है जो आपकी चेर है जब आप उसके उपर बैठते हैं तो आपका जो मुख है वो कभी भी पश्ची की तरफ नहीं होना चाहिए जिस डायरेक्शन में सूरज छिपता है संसेट होता है उस डायरेक्शन में कभी भी आपका मुख नहीं होना चाहिए अगर आपका जो मुख है वो दुकान में बैठने पर पश्ची की होगा तो धीरे धीरे करके आपका भग्यक डाउन होता चला जाएगा धीरे धीरे करके आपकी दुकानदारी डाउन होती चली जाएगी और एक दिन ऐसा भी हो सकता है कि आपकी दुकान में बिल्कुल ही ग्रहकाना बंद हो जाए अगर ये गलती आपकी दुकान में कर रहे है या आपकी दुकान में ये गलती हो रही है तो अभी इसी मिनट से इस गलती को आप सुधारिए आपका जो दुकान में बैठने पर मुख होना चाहिए वो या तो पूरब की तरफ होना चाहिए या जो पहाड की दिशा बोलते हैं उत्तर उस तरफ आपका मुख होना चाहिए उसी दिन से आपका काम चलना शुरू हो जाएगा, जिस दिन से ये गलती आप तुमी दुकान में सुलहार लोगे, अब बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं, दूसरी कौन सी सबसे बड़ी गलती है, जो दुकान में ग्रहक आने का, ना आने का सबसे बड़ा कारण बंदी है, एपिसोड को शेयर जरूर करना है, अगर हमारी महनत आपको पसंद आती है, तो दूसरी जो सबसे बड़ी गलती है, वो गलती ये है कि आपकी दुकान खोलने का, आपकी दुकान बढ़ाने का जो टाइम है, उसमें अक्सर सबसे बड़ी गलती आप करते हैं, अगर आपकी दुकार जब नहीं रही है बहुत साल हो गए तो अब मैं आपको बताने वाला हूं दुकार खोलने का वो टाइम जो शास्त्रों में भी और एक बहुत अच्छा समय कहा गया है अगर आप उश टाइम में अपनी दुकार खोलते हैं तो आपकी दुकार में हमेशा ग्रहकों का पताता लगा रहेगा करके देखिए आजमा कर देखिए फिर आप बताईएगा सबसे पहली तो एक इंपोर्टन चीज की आगर आपका दुकार खोलने का शाम को दुकार बढ़ाने का कोई निश्य टाइम नहीं है कभी सुछ आप साथ वजे दुकार खोल देते हैं कभी कभ अपकर खोलने का कोई टाइम नहीं है अगर हम इस से चीज लेंगे और कई बार क्या होता है कि एकस्जेंग करनी पड़ती है तो इसका तो यही पता कि ये दुकार कर टीस्टाइम आता है तो एक टाइम निश्चित कीजिए कि इस टाइम मैंने दुकार खोलनी ही खोलनी है और एक ताइम फिस्ट करिए कि इस ताइम में को दुकार बढ़ा देनी है शास्त्रों के अनुसार क्या समय बताया गया है जो दुकार खोलने के लिए सबसे शुब होता है सुबहा साड़े आठ या नो बजे तक का जो समय है वो शास्त्रों के अनुसार बहुत शुब और बह प्रकीन मारे कभी भी आपकी दुकार में माता महालक्षमी की धन की कोई कमी नहीं होगी शाग को जो दुकार बढ़ाने का समय होता है वो समय आपका होना चाहिए साड़े छे और मैक्सिमम साथ अगर आप सिवर साड़े आठ बजी दुकार खोल रहे हैं तो शाग को साड़े शेवे जी तक आप अपनी दुकार बढ़ा सकते हैं अगर आप नो एक होदर में हैं तो साथ बजे दुकार को बढ़ारा आपके लिए बहुत जादा कल्यार कारी होगा तो प्यारे बंधु जनों बताई गई इन दो बातों पर अमल कीजिएगा मैं आपको यकीन दिलवाता हूँ कि कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो आपकी दुकान पर ग्रहत आने से रोकते आज के लिए बस इतना ही अब आपसे मुलाकात होगी अगले एपिसोड में किसी और नई इंट्रस्टिंग जानकारी के साथ तब तक के लिए जैजनवाश्टमी जैश्रीक्रिशन और